हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित है। NDT and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Thermography testing के बारे में देखने वाले हैं। तो ये Thermography जो मेथड है उसके साथ इंफ्रारेड आईआर टेक्नोलॉजी करके भी मेथड साथ में आता है। इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी या इंफ्रारेड मेथड इसको बोला जाता है। अभी यहाँ पे आज के इस वीडियो में हम ये Thermography मेथड जो है वो कैसे होता है, इसमें बेसिक सेटअप कैसे होता है वो देखेंगे। इसके अलावा इसमें टेस्टिंग कैसे होता है, ये मेथड के कुछ एडवांटेज है और मेथड एडवांटेज देखेंगे और इसके कुछ लिमिटेशन है ये मेथड के, वो लिमिटेशन भी देखेंगे। और लास्ट में हम इसके कुछ एप्लीकेशन, मतलब कि कौन-कौन से तरीके से आप ये मेथड यूज़ कर सकते हो वो भी देखेंगे। ठीक है, तो अगर आप NDT Level 3 का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसमें आपको पता होगा कि बेसिक करके एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा। तो बेसिक मेथड जो है उसमें अलग-अलग NDT के जो मेथड है वो पूछे जाते हैं और जनरली इसमें 10 NDT के मेथड इंक्लूड होते हैं, इसके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बेसिकली जो 5 मेथड है L P T, M P T, U T, R T और वी टी। इसके अलावा ये Thermography, लीक टेस्टिंग है, अकोस्टिक इमिशन टेस्टिंग, उसके अलावा न्यूट्रॉन रेडियोग्राफी, ये सब मेथड जो है उसके क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा एडी करंट टेस्टिंग भी है। तो ये सब टोटल मिलाकर 10 मेथड के क्वेश्चन डिटेल में पूछे जाते हैं। तो आपको ये मेथड के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज तो होना ही चाहिए। तो आज के इस वीडियो में ये हम Thermography का मैं बेसिक आपको नॉलेज देने की ट्राई करूँगा। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों और कलीग लोगों को शेयर करिए। इसके अलावा हमारी चैनल पे ज्वाइन फीचर ऐड हुआ है, तो ज्वाइन फीचर का यूज़ करके आप हमारे चैनल का मेंबरशिप ले सकते हो। तो मेंबरशिप लेते हैं तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसमें आपको मेंबर एक्सक्लूसिव वीडियो जो मैंने बनाए हैं वो उसका एक्सेस मिल जाएगा। तो इसमें मेनली मैंने NDT Level 2 के वीडियो बनाए हैं, उसका एक्सेस आपको मिलेगा। उसके अलावा मैं बाद में ASME, API ये सब कोड है उसका भी वीडियो अलग से ऐड करने वाला हूँ, तो उसका एक्सेस भी आपको मिल जाएगा।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम ये इंफ्रारेड या Thermography NDT मेथड जो है वो क्या है देख लेते हैं। Thermography is a technique of obtaining an image of an of the heat distribution over the surface of an object. ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली होता क्या है कि आपका जो भी ऑब्जेक्ट होता है उसका इमेज देखने को मिलता है स्क्रीन पे, और इमेज में क्या होता है कि उसमें हीट डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हुआ है। ठीक है, तो आपका जो ऑब्जेक्ट है उसमें कैसे हीट डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है वो देखने को मिलता है। उसके अलावा the detection of sub surface features, मतलब कि sub surface defects, anomalies etcetera owing to temperature differences observe on the investigated surface during monitoring of monitoring by infrared camera. ठीक है, तो यहाँ पे टेम्परेचर का डिफरेंस है वो मेनली नापा जाता है और इसके बेसिस पे आपके जॉब में जो भी डिफेक्ट है वो मिलता है। और यहाँ पे इंफ्रारेड कैमरा का यूज़ किया जाता है। When there is a temperature difference between two objects or when an object is changing temperature, heat energy is transferred from the warmer areas to the cooler areas until thermal equilibrium is reached. ठीक है, तो यहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्ट की आप बात करें तो दो ऑब्जेक्ट के बीच में सपोज टेम्परेचर डिफरेंस है, ठीक है, तो वो केस में क्या होता है कि आपका दोनों जो ऑब्जेक्ट है उसमें हीट एनर्जी है वो ट्रांसफ़र होता है एक ऑब्जेक्ट में से दूसरे ऑब्जेक्ट में। तो ये एनर्जी है वो कैसे ट्रांसफ़र होता है, उसमें आपका एरिया जो है उसमें वार्म एरिया है वहाँ से कूल एरिया के बीच में एनर्जी ट्रांसफ़र होता है। और ये एनर्जी कब तक ट्रांसफ़र होगा, जब तक आपके जॉब में थर्मल इक्विलिब्रियम पैदा हो जाता है, मतलब कि दोनों जो एरिया है कूल एरिया और वार्म एरिया दोनों का टेम्परेचर जो है वो सेम हो जाए तब तक ये एनर्जी जो है वो ट्रांसफ़र होता रहता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये याद रखना है कि टेम्परेचर डिफरेंस आपके जॉब में है, दो ऑब्जेक्ट सपोज आपने लिया है उसमें एनर्जी जो है वो वार्म एरिया मतलब गर्म एरिया जो है वहाँ से ठंडे एरिया में ट्रांसफ़र होता है, हीट एनर्जी ट्रांसफ़र होता है। और जब तक दोनों के बीच का टेम्परेचर सेम हो जाए तब तक ये एनर्जी ट्रांसफ़र होता रहेगा। तो ये जो पूरा प्रोसेस है that is second law of thermodynamics. ठीक है, ये थर्मोडायनेमिक्स का दूसरा लॉ है। This non-contact technique is used in variety of sectors such as power plant, petrochemical plant, refineries and steel industry, and application ranges from inspection of boiler areas and transformer to electrical rooms and storage tanks and among many others. तो यहाँ पे ये सब सेक्टर में आपका ये टेक्निक यूज होता है। ये नॉन कॉन्टेक्ट टेक्निक है और ये सब मतलब power plant, petrochemicals, refinery, steel industry, ये सब अलग अलग सेक्टर में यूज होता है। इसके अलावा बॉयलर एरियाज है, ट्रांसफार्मर और even electric electrical related equipment में भी ये टेक्निक आप यूज़ कर सकते हैं। Object release thermal energy that is invisible to human eye. An infrared camera can measure the thermal energy and map the temperature differences of the object. तो यहाँ पे जो भी थर्मल एनर्जी रिलीज होता है वो एनर्जी हम अपनी आँखों से नहीं देख सकते, मतलब कि ये इनविजिबल होती है, पर इंफ्रारेड कैमरा जो है उससे आप ये मेज़र कर सकते हैं और जो भी टेम्परेचर डिफरेंस है वो आपको इंफ्रारेड कैमरा से मिल जाएगा। तो इसका कैसे इसका इमेज बनता है वो मैं आगे आपको बताऊंगा। The image captured shows the heat flow to, from and और थ्रू एन ऑब्जेक्ट। तो यहाँ से आपका ये जो कैमरा, इंफ्रारेड कैमरा है, वहाँ से वो उसमें आपको हीट का फ्लो है वो कहाँ से कहाँ जा रहा है और कितना एनर्जी है वो ट्रांसफ़र हो रहा है वो सब आपको दिखाएगा। Temperature differences can highlight range of problem such as corrosion and erosion. तो कोरोजन इरोजन आपको ढूंढना है तो वो भी आपको ये टेम्परेचर डिफरेंसेस से मिल जाएगा। इसके अलावा bad insulation as well as flaws in material और structures such as disbond, voids और इंक्लूजन। तो ये सब तरह की डिसकंटिन्यूटी या एनोमलीज है वो आपको मिल जाएगी। तो इंसुलेशन, बैड इंसुलेशन है, डिसबॉन्ड है, वॉइड है या इंक्लूजन है, ये सब ये फ्लोज आपको ये Thermography में मिल जाएगा। यहाँ पे सेटअप जो है वो इस टाइप का होता है, ये देख सकते हैं, ये आपका हीट सोर्स है, ठीक है। तो यहाँ से एनर्जी जो है वो अंदर की साइड जॉब में इंसर्ट होती है और जहाँ भी एनोमलीज है, ठीक है, ये आपका एनोमलीज है या फिर डिफेक्ट है, तो यहाँ से एनर्जी जो है वो रिटर्न आती है ज़्यादा, ठीक है। तो ज़्यादा एनर्जी रिटर्न आएगी तो वो इंफ्रारेड कैमरा जो है उसमें डिटेक्ट हो जाएगा। तो ये जो एरिया है, ठीक है, इसमें एनर्जी जो है वो ज़्यादा आ रही है, तो आपका कंप्यूटर या लैपटॉप जो भी है उसमें यहाँ पे सिग्नल दिखा देगा।
ठीक है, तो इसमें इंफ्रारेड कैमरा का यूज़ होता है, यहाँ पे भी देख सकते हैं। ठीक है, ये आपका फ्लैश लैम्प है, यहाँ से आप एनर्जी ऐसे देते हैं ये डायरेक्शन में, तो जहाँ पे भी डिफेक्ट है वहाँ से ये जो एनर्जी है वो रिफ्लेक्ट होगी और इंफ्रारेड कैमरा जो है एनर्जी वहाँ पे रिसीव होगी और पीसी या आपका लैपटॉप जो है वहाँ पे आपको इसका ग्राफ देखने को मिलेगा। इसमें हीट कंडक्शन ऐसा लिखा हुआ है, तो Thermography जो होता है उसमें कई सारे टाइप के अलग-अलग सिस्टम होते हैं। तो हीट कंडक्शन है, इसके अलावा वाइब्रो Thermography करके आता है, रेडिएशन मतलब कि रेडिएशन Thermography करके भी एक यहाँ पे सिस्टम होता है। तो कई सारे टाइप के यहाँ पे सिस्टम आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ से मैं इतने डीप में यहाँ पे नहीं जाऊँगा, पर एक एग्जांपल यहाँ पे दे रहा हूँ। तो हीट कंडक्शन वाला जो सिस्टम है इसमें इस तरह से आपको इंडिकेशन देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से आपको इंडिकेशन देखने को मिलेगा। ठीक है, ये टेम्परेचर का स्केल है, साइड में आप देख सकते हैं। जैसे ये एक फिगर लेते हैं, ये electrical panel ball panel board का फिगर है, इसमें ये जो है ये टेम्परेचर का स्केल है। तो जहाँ पे भी टेम्परेचर ज़्यादा है, ठीक है, वहाँ पे ये जो है इस तरह का आपको कलर दिखाएगा। ठीक है, तो देख सकते हैं ये जो है यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है, ये एरिया जो है यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है। ठीक है, मतलब कि यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, यहाँ पे कोई डिसबॉन्ड या ऐसा कुछ आ, कोई डिफेक्ट है। ठीक है, इस तरह से आपको इंडिकेशन दिखाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये तीनों जो पैनल है इसमें नॉर्मल टेम्परेचर है। ठीक है, तीनों सेम दिख रहा है, जबकि ये जो है ये एबनॉर्मल है। ठीक है, मतलब कि ज़्यादा टेम्परेचर है उधर। तो इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक और फिगर भी आप देख सकते हैं। ठीक है, ये बीच वाला ये जो है ये आपका रेडियन फ्लोर हीटिंग करके यहाँ पे कॉइल दिया हुआ है, तो कॉइल में टेम्परेचर यहाँ पे ज़्यादा है ये एरिया में। ठीक है, पर ये नॉर्मल टेम्परेचर है, अगर एबनॉर्मल होगा तो इसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ भी टेम्परेचर दिया हुआ है। ठीक है, यहाँ पे टेम्परेचर जो है ये सबसे ज़्यादा है। ठीक है, ये टेम्परेचर का स्केल सबसे ज़्यादा है, तो ये एरिया में टेम्परेचर ज़्यादा है। इसके अलावा ये पंप का फिगर है, फ़ैन वगैरह है, ठीक है, मोटर का फ़ैन है, ये सब यहाँ पे फिगर दिया हुआ है। तो इस तरह से आप इसमें चेक कर सकते हैं।
As nearly anything becomes hot before it fails, thermography is an important diagnostic tool for finding deterioration. तो यहाँ पे कोई भी आइटम जो है वो फेल होने से पहले हॉट होती है, मतलब कि गर्म होती है। ठीक है, तो Thermography से आप क्या पता कर पाएंगे कि कौन सा आइटम है वो फेल होने वाला है, फ्यूचर में फेल होगा। ठीक है, जो आइटम हॉट होती है मतलब कि गर्म होती है वो फ्यूचर में जल्दी फेल होगी, मतलब कि उसका फेल होने का चांस ज़्यादा है। तो आपको पहले से पता होगा कि इधर ये आइटम फेल होने वाली है, तो आप उसका कोई सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। ऑब्जेक्ट्स और areas showing exceptionally low thermal energy may indicate loss of power and energy faults. तो कोई एरिया जो है वहाँ पे अगर लो थर्मल एनर्जी है, बहुत कम थर्मल एनर्जी है, तो वहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं, वहाँ पे लॉस ऑफ पावर या एनर्जी फॉल्ट हो सकता है। अभी ये मेथड का एडवांटेज और लिमिटेशन देख लेते हैं। तो the main advantage of infrared thermography over the destructive testing technique is that large areas can be scanned fast and with no need to be destroyed during testing. ठीक है, तो ये इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है। ये NDT का टेक्निक है, मतलब कि आपको कोई भी स्पेसिमेन है उसको डिस्ट्रॉय करने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा आप बहुत सारे लार्ज एरियाज जो है उसको फास्ट स्कैन कर सकते हो। ये बहुत स्पीडी टेक्निक है, तो सबसे ज़्यादा स्पीड में आप टेस्टिंग कर सकते हो। This results in major saving in time, people, work and machinery. ठीक है, तो यहाँ पे आप टाइम है, मैन पावर है, वर्किंग आवर्स है, मशीनरी, ये सब चीज़ जो है वो सेव कर सकते हो। In addition there are advantage of infrared thermography over other non destructive techniques. The infrared thermography devices device is risk free as it does not emit any radiation. It only records the infrared radiation emitted from the material that is under assessment. तो यहाँ पे रेडिएशन का भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे हम रेडियोग्राफी टेस्टिंग आरटी करते हैं तो उसमें रेडिएशन वगैरह वगैरह का सब खतरा रहता है, पर इसमें आपका जॉब में से जो भी इंफ्रारेड रेडिएशन जो है वो इमिट होता है वही आपको रिकॉर्ड करना है। तो यहाँ पे रेडिएशन लगने का हमारी बॉडी में कोई खतरा नहीं है।
Moreover, infrared thermography is an area investigating technique, whereas most of other non-destructive method are either point or line testing method. तो ये भी इसका एडवांटेज है कि ये Thermography जो है वो एरिया पूरा का पूरा असेसमेंट करती है, जबकि दूसरा कोई भी मेथड आप देखो, चाहे वो रेडियोग्राफी या अल्ट्रासोनिक या फिर लिक्विड पेनिट्रेंट, उसमें लाइन टेस्टिंग या पॉइंट टेस्टिंग या छोटा सा एरिया ही आप टेस्ट कर पाते हो, जबकि इसमें आप पूरा का पूरा बहुत बड़ा एरिया आप एक साथ में टेस्टिंग कर पाते हो। Furthermore, infrared thermography testing may be perform during both day and night time hours. ठीक है, तो इसमें लाइटिंग वगैरह आपको कुछ नहीं चाहिए, तो आप नाइट में भी या डे में भी कहीं भी आप टेस्ट कर सकते हो। Thermography, due to the fact that it uses infrared technology, it is not possible to penetrate in extended depth. ठीक है, तो ये इसका डिसएडवांटेज है या लिमिटेशन है कि आप इसमें ज़्यादा डेप्थ में टेस्टिंग नहीं कर पाओगे, मतलब कि कुछ फ्यू एम एम्स, मतलब कि कुछ ही एम एम तक आप डेप्थ में टेस्टिंग कर पाते हो। That of course is one of the main limitation of technique. Finally, environmental condition also play an important role on outdoor infrared thermographic surveys utilizing the passive approach. ठीक है, तो यहाँ पे आउटसाइड एनवायरनमेंट में आप करते हो तो वो टाइम पे आपको इसमें प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसमें क्लाउड कवर है, सोलर रेडिएशन है, विंड स्पीड है, ठीक है, ये सब फैक्टर भी इसमें इफेक्ट करता है। तो ये दोनों जो है इसका डिसएडवांटेज है। अभी यहाँ पे इसका एप्लीकेशन देख लेते हैं। तो infrared thermography has vast applicable field such as medical field, security screening, forensic sciences, electrical connection and instrumentation, civil structure, rotary equipment, loaded structure, automobile industry and aerospace structure and many more. ठीक है, तो ये सब फील्ड में आप ये Infrared Thermography technique जो है उसका यूज़ कर पाते हो। तो यहाँ पे मैंने ये इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी है इसका थोड़ा ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपको देने के ट्राई किया है। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay, thank you.